Hello everyone! Good morning! How are you? Hope you are fine and enjoying study. This is the first chapter which we have already started in last session. Food, where does it come from? मतलब की खाना कहां से आता है? और last session में हमने देखा की different different तरकी चीज़ें हम regularly खाने में लेते हैं. और आपको दिखाया था कि आपको एक table बनाना है. इसमें देखो, food variety हमने पढ़ी थी. उसमें आपको table बना था. Table में आपको लिखना था, एक side अपने friend का नाम और एक side उसने क्या खाना खाया. तो आपने बना लिया है ना वो table? Hope की आपने बना लिया है वो table. और हमने पढ़ा था कि ये सब चीज़े है वो बनाने के लिए हमें ingredients चाहिए. तो ingredients का meaning क्या होता है? Raw materials. जैसे यहाँ पे है रोटी यानि की चपाती और वो बनाने के लिए हम दो चीज़े यूज़े करते हैं. आटा और water. और दूसरी यहाँ पे चीज़ लिखी हुई है दाल. food item है दाल. वो बनाने के लिए हम ingredients यूज़े करते हैं. pulses, water, salt, oil और ghee, spices. इस तरह की चीज़े हम ingredients में यूज़े करते हैं. तो हमने last lesson में यही पढ़ा था कि different तरह की चीज़े हम different तरह की चीज़े हम different time पे यूज़े करते हैं खाने में. और अगर कोई दूसरा country है तो वहाँ पे अलग खाना खाया जाता है. अभी देखो यह सब questions थे. What do we find? मतलब की हमने क्या-क्या find किया? Do we find some ingredients common for different food items? मतलब की आपको यहाँ पे food item लिखना था और एक में ingredients. तो आपको देखना था कि देखो यहाँ पे same kind of thing है water वो दोनों को बनाने में चाहिए. मतलब की same ingredient दो चीज़ों को बनाने के लिए चाहिए. मतलब की वो क्या हो गया? Common ingredient. तो वो आपको discuss करना था. 1.2 आज हम पढ़ेंगे food materials and sources. It may be easy for us to guess the sources of some of the ingredients that we listed in table 1.2. मतलब की हमने यहाँ पे ingredients लिखे होंगे. वो अलरेडी हमने देख लिए है. जैसे रोटी बनाने के लिए किया चाहिए. आटा and water और दाल बनाने के लिए हमें चाहिए. यह pulses, water, salt, oil, key spices. तो यह सब चीज़े हैं, वो कहां से आती हैं? Fruits and vegetables for instance. मतलब की fruits और vegetables कहां से आते हैं? Where do they come from? Obviously plants. हमें plant में से मिलते हैं fruit and vegetables. What are the sources of rice or wheat? मतलब की दाल, चावल ऐसी चीज़े हैं. गेहु हैं, वो कहां से मिलते हैं हमें? You may have seen paddy or wheat fields with rows and rows of plants. मतलब की हमने रोप पूरी की पूरी देखी होगी, जो भी fields में मिलती हैं. हमें देखने को मिलती हैं. Which give us these grains. मतलब की यह सब चीज़े, दाने हमें वहीं से मिलते हैं. And then there are food items like milk, egg, meat, chicken, fish, prawns, beef, pork and such others which come from animals. मतलब की जो भी नोनवेज चीज़े हैं, वो हम कहां से लेते हैं? हम लेते हैं animals के पास से. ठीक है? अभी देखो यहां पे activity दी हुई है. हमने दो activity तो अल्रेडी कर ली है. Right? तो तीसरी है, let us take the food items listed early and try to find the where they come from. मतलब की आपने जो भी चीज़े लिखी हुई है, उसको आपको source लिखना है. Source मतलब कहां से आता है? Some examples are shown in table 1.3. यहां पे एक दो examples दिये हुए है table में. देखो यहां पे idli बनाई हुई है. Food item है idli. और ingredients मतलब की raw materials जो भी use हुआ है, वो है rice, उरदाल, salt, water. Rice कहां से मिलता है? Sources मतलब हम कहां से लेते हैं. तो rice हमें आता है plant से. और आपको क्या करना है? यह सब चीज़े find out करनी है. जैसे देखो, उरदाल कहां से मिलती है? Salt and water. तो salt हम लेते हैं, sea water से. लेते हैं ना? फिर नीचे देखो chicken curry. बनलब chicken है, वो animals मिलता है हमें. Spices है, वो कहां से मिलता है? वो लिखना है. Oil और ghee, वो plant और animals से हमें मिलता है. और water, वो कहां से लेते हैं? तो obviously, lake और river में से हम पानी लेते हैं. वैसे ही, खीर का दिया हुआ है. Milk, rice and sugar. वो भी जो यहां पे blank से वो आपको fill up करनी है. आज आपको क्या वर्प करना है? यह सब चीज़े हैं. वो कहां से मिलती है? वो आपको fill up करनी है अपने book में. ठीक है? चलो, अभी next देखते हैं. What do we conclude from activity 3? आपको conclusion लेना है. मतलब कि हमने किया पढ़ा activity 3 से. Plants are the sources of food ingredients like grains, cereals, vegetables and fruit. मतलब कि यह activity 3 है. उसमें से हमने देखा कि food ingredients, मतलब कि plants है, वो source है एक food ingredient का. जहां से हमें मिलता है grains, cereals, vegetables and fruits. Animals provide us with milk, meat products and eggs. Animals से हमें मिलता है milk, meat products and eggs. Cows, goats and buffaloes are some common animals which give us milk. Obviously, we know already about it. That cow, goat and buffaloes are common animals which give us milk. Milk and milk products like butter, cream, cheese and curd are used all over the world. यह सब चीजें हम हरोज यूज करते हैं. Right? Can you name some other animals which give us milk? आप क्या कोई अलग, कोई दूसरा animals आप बता सकते हैं मुझे, जो हमें milk देता है. तो आपको ये मुझे comment section ने बताना है कि कौन सा वो animal है, वो हमें milk देता है. ठीक है? तो आज हमने पढ़ा ये different different तरकी, चीजे, food ingredients और sources, मतलब कि कहां से मिलता है. ठीक है? तो हम मिलते हैं next lecture में. तब तक के लिए, बाबाई!